नमस्कार दोस्तों, ये एकेडमी के चैनल पे एक बार फिर से आपका स्वागत है। ट्वेल्थ फरवरी को भी एग्ज़ाम को देख रखा एक क्विक रिवीजन सीरीज स्टार्ट करेंगे। तो स्टार्ट होगा हमारा करंट अफेयर, चेंजिंग होता पोर्शन, और उसमें biharspecial को लेकर काफ़ी कन्फ्यूजन। तो हम लोग करंट अफेयर्स सीरीज को क्विक रिवीजन के फॉर्म में बैक टू बैक स्टार्ट करने जा रहे हैं। आज के इस पर्टिकुलर सीरीज biharspecial के, तो इसमें हमारा तरीका होगा बैक से हम लोग चलें, मीन्स जनवरी से, तो जनवरी का तो मैंने नहीं लिया है, दिसंबर 2022, दिसंबर 2022 के करंट अफेयर्स को नवंबर अक्टूबर इस सीरीज से हम लोग चलेंगे और मार्च 2022 तक के करंट अफेयर्स को हम लोग कवर अप करेंगे। इस तो आइए देखते हैं इस पर्टिकुलर वीडियो में क्या है और कैसे क्वेश्चन को हमने कवर किया है। मेरा पहला क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, प्रज्वल पांडे, काफी रहे हैं ये, आपने सुना भी होगा। Prajwal Pandey of Siwan is member of the cabinet committee of which country's prime minister. Obvious सी बात है, किस कंट्री के प्राइम मिनिस्टर के कैबिनेट में प्रज्वल पांडे नॉमिनेट हुए हैं, मनोनीत हुए हैं। तो प्रज्वल पांडे से रिलेटेड बहुत सारे इंफॉर्मेशन आपके क्वेश्चन, ऑब्वियस सी बात है, एक इंडियन जो कि यूनाइटेड किंगडम, जो कभी विश्व का सबसे शक्तिशाली राष्ट्र हुआ करता था, उस कैबिनेट में इनका नॉमिनेशन हुआ है, तो इंपॉर्टेंट है। ऋषि सुनक इसका आंसर है। और साथ ही साथ अब यह प्रज्वल पांडे सीवान से हैं, यह भी हमारे एग्जाम में क्वेश्चंस हो सकते हैं। इतना ही नहीं हो सकता, इनका जो नेटिव प्लेस है वह भी बहुत ही हिस्टोरिकल प्लेस है, आप लोग जानते होंगे उसको, जीरादेई। जीरादेई क्यों इंपॉर्टेंट रहा है, क्या उसका इंपॉर्टेंस है, कैसे मैंने बोला उसको हिस्टोरिकल प्लेस है, ये मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर आप भेजेंगे। तो इनका संबंध किससे है, जीरादेई से है। अब यहाँ पे एक दो पॉइंट और आपके एग्जाम में क्वेश्चंस हो सकते हैं। जैसे हमारे यहाँ डेमोक्रेसी है, ब्रिटेन में भी डेमोक्रेसी, ऑब्वियसली बात है, हमारे डेमोक्रेसी, हमारे लोकतंत्र के बहुत सारे, बहुत सारी चीजें जो है वह ब्रिटेन से ली गई है। हमारे यहाँ भी संसदीय शासन प्रणाली है, वहां भी क्या है, संसदीय शासन प्रणाली। लेकिन दोस्तों एक डिफरेंस है हमारे और ब्रिटेन के पार्लियामेंट्री सिस्टम। क्या डिफरेंस है? हमारा डेमोक्रेटिक रिपब्लिक है, लेकिन ब्रिटेन में ऐसा नहीं है। ब्रिटेन में अभी भी लोकतांत्रिक राजतंत्र है, लेकिन हमारा क्या है, लोकतांत्रिक गणतंत्र है। मीन्स हमारे यहाँ प्रेसिडेंट भी इलेक्टेड होते हैं और प्रधानमंत्री भी इलेक्टेड होते हैं, लेकिन वहां पे चीफ ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन तो ये होते हैं, वह इलेक्टेड नहीं होते हैं, वह हायरार्की में चलते हैं। तो इंपॉर्टेंट है ये दोनों सिमिलरिटी हमारे यहाँ और ब्रिटेन में।
हमारे यहाँ मल्टी पार्टी सिस्टम, बहुत सारी पार्टियां हैं, नेशनल पार्टी है, क्षेत्रीय पार्टी है, ठीक उसी तरह से ब्रिटेन में भी बहुत सारी पार्टी। अब यहाँ से आपके क्वेश्चन हो सकते हैं जो ऋषि सुनक या फिर प्रज्वल पांडे का संबंध ब्रिटेन के किस पार्टी से, तो ऑब्वियस सी बात है कंजर्वेटिव पार्टी से। Right answer is Conservative Party. सब लोग ध्यान रखेंगे इसको, इसके सारे डायमेंशन को कवर अप करना है जिससे आपके क्वेश्चन मिस ना हो। टॉपिक इंपॉर्टेंट है और कंजर्वेटिव पार्टी, बहुत सारी पार्टियां हैं, जैसे कंजर्वेटिव पार्टी है, लेबर पार्टी है, स्कॉटिश पार्टी है और लिबरल पार्टी है। तो बहुत सारी पार्टियां ब्रिटेन में भी हैं और ब्रिटेन में कंजर्वेटिव पार्टी से संबंध रखते हैं ऋषि सुनक और उनके कैबिनेट में प्रज्वल पांडे का नॉमिनेशन। तो ये सारे इंफॉर्मेशन, इन डिटेल इंफॉर्मेशन आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकता है। कोई भी इंफॉर्मेशन आपका ये हो सकता है, कोई प्री डिसाइडेड कुछ ऐसा नहीं होता है जो प्रज्वल पांडे सीवान से तो वही इंफॉर्मेशन हमारे लिए हो। तो आइए देखते हैं अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, Who has been awarded the UN Mastermind 2022 for industrial knowledge and science science diplomacy? बहुत इंपॉर्टेंट है, हमें लगता है 30 जो इंटरनेशनल लेवल पे, ग्लोबल लेवल पे विश्व के अलग अलग देशों से 30 व्यक्ति को नॉमिनेट किया जाता है इस अवार्ड के लिए। उसमें से एक इंडियन है और उसमें से भी एक बिहार का लाल है, है ना वो सॉन्ग बिहार का लाला। ऑब्वियसली बात है, देख रहे हो कैसे हम लोग इंटरनेशनल लेवल पे अपनी छवि को बना रहे हैं। और इसमें जो है इसका सही आंसर होगा आपका संदीप मिश्रा। संदीप मिश्रा जो है उनको नॉमिनेट किया गया है किसके लिए? यूएन मास्टरमाइंड 22 अवार्ड्स के लिए। यह किस सेक्टर में यह अवार्ड दी जाती है, यह भी इंपॉर्टेंट है। New innovation, new business ideas. जब हम नए नए इनोवेशन, नए बिजनेस आइडियाज पे काम करते हैं तो इस तरह के अवार्ड इंटरनेशनल लेवल पे दी जाती है। Right answer is Sandeep Mishra. Important है, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बिहार का, बिहार के पर्सनैलिटी है जिसको अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे सम्मान मिला हुआ है। ऑब्वियस सी बात है, biharspecial को पढ़ने में भी हमें सेलेक्टिव अप्रोच को अप्लाई करना चाहिए, ना कि ऐसे किसी भी इंफॉर्मेशन को गैदर कर रहे हैं जो हमारे लिए मीनिंगलेस है। आइदर अगर कोई ऐसी पॉलिसी है बिहार सरकार की तो नेशनल लेवल पे सेंट्रल गवर्नमेंट ने उसको अडॉप्ट किया है, या बिहार सरकार की कोई ऐसी एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिसी है या ऐसा कोई प्रोग्राम है जो काफ़ी इफेक्टिव है जिसको दूसरे स्टेट ने कॉपी किया है, तो वैसे प्रोग्राम, वैसे करंट अफेयर्स हमारे लिए क्या होंगे, इंपॉर्टेंट होंगे। तो दोनों जो आप अभी देखे हैं ये दोनों आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। आइए देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, best plus app will monitor. Best plus app monitor करेगा किसको? कृषि क्षेत्र को, थंडर और लाइटनिंग को, स्कूल को, अस्पताल को, उपरोक्त में से कोई नहीं, उपरोक्त में से एक से अधिक। इंपॉर्टेंट है, यह किसको मॉनिटर करेगा? स्कूल को मॉनिटर करेगा। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, बेस्ट का फुल फॉर्म भी कभी-कभी हमारे क्वेश्चन के पार्ट हो सकते हैं। Best means what?
बेस्ट का फुल फॉर्म होता है B for Bihar, E for easy, S for smart, T for tracking. Obvious सी बात है, Bihar easy school school tracking plus app है यह, जो कि मॉनिटर करेगा, स्मार्ट नहीं, स्कूल ट्रैकिंग प्लस ऐप। तो इस तरह के कभी-कभी शॉर्ट एब्रीविएशन का फुल फॉर्म भी हमारा क्वेश्चन होता है। ये क्या ट्रैकिंग करेगा? जो ब्लॉक लेवल के एडमिनिस्ट्रेशन होंगे वह डिस्ट्रिक्ट लेवल के एडमिनिस्ट्रेशन से जो स्कूल की एजुकेशन पॉलिसी है, स्कूल की जो शिक्षा व्यवस्था है, उससे इंटीग्रेट होंगे और फिर उस ऐप के थ्रू स्कूल का सर्वे होगा, स्कूल का, स्कूल में किस तरह से एजुकेशन को इफेक्टिवली इंप्लीमेंट किया जा रहा है उसको देखा जाएगा, क्या-क्या चुनौतियां हैं स्कूल में जो अगर शिक्षा व्यवस्था को लेकर कुछ प्रॉब्लम्स हैं वो भी इससे आइडेंटिफाई किया जाएगा ताकि बिहार के एजुकेशन सिस्टम को और डेवलप किया जा सके। तो यह भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, हर घर गंगा जल योजना वाज स्टार्टेड फ्रॉम। हर घर गंगा जल योजना की शुरुआत कहां से की गई है? ऑब्वियस सी बात है, काफी न्यूज में रहा है यह। यह राजगीर से शुरू किया गया। यह अपने आप में देश का, देश की पहली योजना है जिसमें क्या होगा, गंगा जल को हर घर पहुंचाने का भारत बिहार सरकार का लक्ष्य रखा गया है। यह फर्स्ट इनिशिएटिव है। और चूंकि बहुत सारी परियोजनाएं चल, नमामि गंगे परियोजना चल रही है या बहुत सारे इस तरह के प्रोजेक्ट चल रहे हैं, और यह अपने आप में इकलौता ऐसा प्रोग्राम है जो गंगा नदी को कनेक्ट करके हर घर तक इसको क्या किया जाएगा, एक्सेस कराया जाएगा। इसलिए भी हमारे लिए यह इंपॉर्टेंट है। तो चार का राइट आंसर क्या होगा, राजगीर। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। ये कुछ इनॉग्रेशन का स्लाइड है, तो आप देख सकते हैं। नेक्स्ट हमारा है, छत पर बागवानी योजना किस जिले से शुरू की गई है? तो ऑब्वियस सी बात है, मोतिहारी है, पटना है, बेतिया है, किशनगंज है। तो राइट आंसर इज Patna. छत पर बागवानी योजना means roof top gardening scheme. Roof top gardening scheme क्या, छत के ऊपर जो वेजिटेबल्स होंगे या मेडिसिनल जो औषधीय पौधे होंगे उसकी बागवानी की जाएगी और इसको गवर्नमेंट प्रमोट करेगा और गवर्नमेंट की तरफ से इसके लिए सब्सिडी भी दी जाती है। तो यह इंपॉर्टेंट है आपके न्यूज़ के लिए। और इससे पहले यह और डिस्ट्रिक्ट में भी चलाए जाते हैं, लेकिन अब जो है यह पटना फोकस्ड प्रोग्राम है, पटना में यह चलाया जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क कहां बनाया गया है? The first multi modal logistic park. सबसे पहले तो इंपॉर्टेंट है यह मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क होता क्या है। ऑब्वियसली बात है, मल्टी मॉडल मींस बहु देशीय, मल्टी मींस क्या, बहु, मॉडल मींस बहुत सारे इसमें मॉडल होंगे। जैसे कोल्ड स्टोरेज होगा, वेयर हाउसिंग्स होंगे, उसके बाद जो है ट्रांसपोर्टेशन कनेक्टिविटी होगी, और साथ ही साथ क्या होंगे, जो पार्किंग एरिया होगा वह भी इसके साथ कनेक्टेड होगा, और यह, रोडवेज से रेलवेज से इंटरकनेक्ट इंटरलिंक्ड होगा, ताकि जो वेयर हाउसिंग है, प्रोडक्ट का जो सप्लाई है वह प्रॉपर तरीके से बना रहे। तो यह जो स्टार्ट किया गया है, कहाँ बनाया गया है? पटना में बनाया गया है। इंपॉर्टेंट है, पटना में मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क बनाया गया है, बनाया जाएगा, सॉरी बनाया गया नहीं है, बनाया जाएगा, यह इनॉग्रेट हो चुका है, पॉसिबिलिटीज है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे, ये जितने भी क्वेश्चन हैं बहुत ही सेलेक्टेड और बहुत ही टेक्निकली बहुत स्मार्ट तरीके से लिया गया है, जिस क्वेश्चन का कुछ ना कुछ मीनिंग है। यह क्वेश्चन केवल बिहार के सेंस में ही इंपॉर्टेंट नहीं है, इसका बिहार के साथ साथ नेशनल लेवल पे भी कुछ इंपॉर्टेंस है, इसलिए ऐसे क्वेश्चन को हम लोगों ने कलेक्ट किया है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। बिहार का कौन सा जिला हंड्रेड परसेंट डिजिटल बैंकिंग जिला बन गया है? Means which district of Bihar become first hundred percent digital banking district. Obvious सी बात है, बैंकिंग सिस्टम का हंड्रेड परसेंट डिजिटलाइजेशन किस डिस्ट्रिक्ट का हुआ है? तो right answer is Jehanabad, hundred percent digitalised हुआ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Lakshmibai social security scheme aims to overcome crisis of, obvious सी बात है, लक्ष्मीबाई सामाजिक सुरक्षा योजना का उद्देश्य किस संकट को दूर करना है? यह है विधवाओं को, जो विडोज होती हैं उनको थ्री हंड्रेड रुपीज का क्या मिलेगा, यहाँ पे स्टाइपेंड मिलेगा, जो वीकर सेक्शन ऑफ फैमिली से है। तो इंपॉर्टेंट है ये सारे क्वेश्चंस जो बिहार गवर्नमेंट का सोशल वेलफेयर प्रोग्राम्स का यह पार्ट है, सोशल वेलफेयर मिनिस्ट्री के द्वारा यह संचालित भी होता है। और अगर आप मेंस में क्वेश्चन लिखेंगे और मेंस में, में भी आपके यह एक पॉइंट के रूप में यूज हो सकता है यह प्रोग्राम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। देश का सबसे बड़ा रबर बांध स्थित है, ऑब्वियस सी बात है, country's biggest rubber dam is located at, obvious सी बात है, जब बिहार का ही नहीं है भारत का सबसे बड़ा है, तो अब हमारे लिए क्वेश्चन का पार्ट हो सकता है। आप देख ही रहे हैं सारे जो टॉपिक हैं, ये टॉपिक ऐसे हैं जिसका नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पे कोई मीनिंग है। तो इसका सही आंसर है गया। देश का सबसे बड़ा रबर बांध जो रबर डैम बनाया गया है वह कहाँ बनाया है? गया में। और यह किस नदी पे बनाया गया? तो ऑब्वियस सी बात है फल्गु नदी पे बनाया गया है। तो गया डैम भी कहा गया है, बुद्धा डैम वर्ड भी यूज किए गए हैं इसके लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। रबर डैम और फल्गु रिवर दिख रहा होगा आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, राज्य सरकार ने किस हवाई अड्डे पर वैट घटाया? बहुत इंपॉर्टेंट है। The state government reduce VAT at which airport? Right answer is Gaya. तो गया में गया एयरपोर्ट पर लगने वाले वैट को कम किया गया। इसका ऑब्जेक्टिव ही है टूरिज्म इंडस्ट्रीज को प्रमोट करना और टूरिज्म से होने वाले रेवेन्यू को बढ़ावा देना। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है।
बिहार के किस कॉलेज को यूनेस्को की लुप्त प्राय विरासत सूची में जोड़ा गया है? Which college of Bihar has been added to UNESCO endangered heritage list? तो right answer is Langat Singh college. मुझे आप मैसेज डालेंगे कमेंट बॉक्स में, लंगट सिंह कॉलेज कहाँ सिचुएट है, किस जिला में है। लंगट सिंह कॉलेज में इंपॉर्टेंट है, एक डिपार्टमेंट है और वह डिपार्टमेंट है एस्ट्रोनॉमिकल डिपार्टमेंट है और वह हंड्रेड ईयर्स पुराना है, जो कि अभी प्रोटेक्टेड नहीं है। तो जिस तरह से उसके उसको संरक्षण मिलना चाहिए था उसको उस तरह से संरक्षण नहीं मिला है, यूनेस्को ने उसे यह स्टेटस दिया है। तो इंपॉर्टेंट है, यह बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि बिहार का कोई college Langat Singh college, Langat Singh college जो है वह अपने समय का काफ़ी पॉपुलर कॉलेज कॉलेज है। आप मेरे को कमेंट बॉक्स में यह भी बताएंगे लंगट सिंह कॉलेज लोकेट कहाँ है और लंगट लंगट सिंह कॉलेज किस यूनिवर्सिटी में आता है, किस यूनिवर्सिटी के अंतर्गत वह लंगट सिंह कॉलेज आता है। और इसको यूनेस्को ने रिकॉग्नाइज किया है, इसलिए हमारे Prelims में क्वेश्चन हो सकते हैं। आप देख पा रहे होंगे biharspecial में भी स्पेसिफिक करंट अफेयर्स को भी ही हमें कलेक्ट करने की जरूरत है। बार बार आप लोगों को क्वेश्चन सर कंफ्यूजन होता है किस तरह के करंट अफेयर्स को पढ़ें, कैसे पढ़ें, क्या करें। तो इससे आपको ट्रेंड पता चल रहा होगा, जो ट्रेंड क्या है करंट अफेयर्स के पढ़ने का, स्पेशली बिहार biharspecial. हम लोग और कुछ करंट अफेयर्स पे डिस्कस करेंगे, नेक्स्ट स्लाइड हमारा फिर से biharspecial पे ही होगा, तो उससे और चीजों को आप बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है बिहार के किस जिले में टेक्सटाइल पार्क बनाया गया है? बहुत इंपॉर्टेंट है। बिहार के किस जिले में टेक्सटाइल पार्क बनाया गया है? गया, पटना, भागलपुर और बेगूसराय। उपरोक्त में से कोई नहीं, उपरोक्त में से एक से अधिक, चार ऑप्शंस हैं आपके पास, लेकिन इसका सही आंसर होगा जो कि इस ऑप्शन में नहीं है, बघा पश्चिमी चंपारण। राइट आंसर इज बघा पश्चिमी चंपारण है, पश्चिमी चंपारण। और पटना में भी बनाने की बात हो रही है, ठीक है, तो पटना में भी एस्टेब्लिश्ड होगा, लेकिन बघा पश्चिमी चंपारण हमारे इसमें अप्रोप्रिएट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 15, औद्योगिक विकास रैंकिंग में कौन सा जिला शीर्ष पर है? तो औद्योगिक विकास रैंकिंग में सीवान को इस बार शीर्ष स्थान मिला है और दूसरा पोजीशन पटना को मिला है। औद्योगिक विकास इंडस्ट्रियल इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट रैंकिंग में सीवान फर्स्ट पोजीशन पे है और पटना सेकंड पोजीशन पे है। बहुत इंपॉर्टेंट है यह। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। इस क्वेश्चन में एक मिनट, सॉरी, इस क्वेश्चन में आपको कंफ्यूजन होगा, सीवान नहीं होके पटना आपके माइंड में स्ट्राइक करेगा, भागलपुर आपके माइंड में स्ट्राइक कर सकता है, दो से कंफ्यूजन होगा, लेकिन ध्यान रखना है ना पटना है ना भागलपुर है, कौन है? सीवान है।
दीनानाथ शरण सम्मान 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? दीनानाथ शरण सम्मान 2022 से प्रोफेसर सुधा सिन्हा को सम्मानित किया गया। प्रोफेसर सुधा सिन्हा फिलोसोफर हैं और पोएट हैं, इनको यह सम्मान मिला है। यह भी ध्यान रखना है, प्रोफेसर सुधा सिन्हा किस क्षेत्र से बिलोंग करती है, मीन्स किस क्षेत्र के स्कॉलर हैं, तो फिलोसफी के हैं और कवि हैं, पोएट हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शौचालय क्लिनिक बिहार के किस जिले का नवाचार है? स्टार्टिंग का दो क्वेश्चन हमारा वीवीआई था और तीसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट वीवीआई क्वेश्चन के कैटेगरी में अगर कोई है तो यह क्वेश्चन नंबर 17 है। क्यों है? क्योंकि बिहार का अपने आप में एक बहुत ही इनिशिएटिव अप्रोच है जिसको अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे मान्यता मिली है और इसको कॉपी अदर स्टेट्स के द्वारा भी किए जा रहे हैं। कर्नाटका अपना एक रिसर्च टीम बिहार भेज रहा है, इसलिए ये जो हमारा टॉयलेट क्लिनिक ये है, टॉयलेट क्लिनिक हमारा जो स्कीम है, स्कीम नहीं कह सकते इसको, टॉयलेट क्लिनिक जो हमारी व्यवस्था है वो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे मान्यता मिला है और बिहार से चूंकि संबंधित है इसलिए हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, हमारे क्वेश्चन के पार्ट हो सकते हैं। इसका सही आंसर है Muzaffarpur, right answer is Muzaffarpur. आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number 18, which state to give the film industry subsidy? Obvious सी बात है, अगर इस तरह के क्वेश्चन हो और ऑप्शन बिहार हो, 90% चांस होता है हमारे आंसर बिहार ही होंगे, तो राइट आंसर इज बिहार। अब यहाँ पे बिहार गवर्नमेंट का, बिहार गवर्नमेंट की क्या पॉलिसी है? बिहार गवर्नमेंट का कहना, अगर हमारे यहाँ आप आते हो और टोटल फिल्म के टोटल शूटिंग का 70% मिनिमम आप हमारे यहाँ शूट करते हो तो हम आपको सब्सिडी देंगे। अब बिहार सरकार ऐसा क्यों कर रही है, आपको लग रहा होगा। तो बिहार सरकार यहाँ पे यह स्कीम लाने के पीछे ऑब्जेक्टिव है, फिल्म इंडस्ट्री के शूटिंग होंगे, फिल्म के शूटिंग्स होंगे, तो बिहार का इकोनॉमिक मोबिलाइज होगा, बिहार में इकोनॉमिकल एक्टिविटीज बढ़ेंगे और बिहार को रेवेन्यू मिलेगा, बिहार को राजस्व प्राप्ति अधिक होगी, बिहार में इंप्लॉयमेंट जनरेशन होगा। तो ऑब्वियस सी बात है, बिहार सरकार सब्सिडी दे रही है, लेकिन इनडायरेक्टली इससे बिहार में इकोनॉमिकल ग्रोथ को बूस्ट मिलेगा। तो राइट आंसर इज बिहार। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बिहार डीजी पैक्स 2022 प्रदर्शित करने के लिए आयोजित किया गया है। Bihar DG PACS 2022 was organised to showcase. यहाँ पे है डिजिटल पुस्तकें, डिजिटल मुद्रा, digital currency, digital books, stamps. Right answer is stamps, टिकटें, जो डाक टिकटें होती हैं उसके लिए किया गया है यह। ठीक है, अब आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। विराट रामायण मंदिर का कुआं निम्नलिखित में से किस जिले में बनाया जाएगा? Will well be will well be built at which of the following district? तो राइट आंसर इज ईस्ट चंपारण, पूर्वी चंपारण में यह बनाया जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 22। कौन सा राज्य मशरूम के उत्पादन के शीर्ष पर है? तो ऑब्वियस सी बात है, मशरूम के उत्पादन पे शीर्ष पे रहने वाला राज्य है बिहार। कौन सा है? Bihar. Right answer is Bihar. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 23।
Which district was placed on second rank in warehousing availability? भंडारण उपलब्धता में किस जिले को दूसरे स्थान पर रखा गया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Right answer is Patna. हमारा किसको रखा गया है? पटना को रखा गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 24, बिहार में प्लग एंड प्ले योजना बहुत इंपॉर्टेंट है। प्लग एंड प्ले योजना, plug and play of the Bihar aims to give boost to education, digital learning, industry, health services. तो राइट आंसर इज इंडस्ट्रीज। ऑब्वियसली बात है, textile industries and leather industries को बूस्ट के लिए यह प्रोग्राम बिहार सरकार ने लाया है। आइए देखते हैं question number next. Next question हमारा है, नो बैग डे किस राज्य सरकार की पहल है? तो ऑब्वियसली बात है बिहार ऑप्शन है तो बिहार ही होगा। No bag day is initiative of which state government? Right answer is Bihar. अब है क्या यह नो बैग डे? बेसिकली जो है वह बच्चों को अधिक कंफर्टेबल, एजुकेशन सिस्टम को कंफर्ट बनाने के लिए एक दिन जो है एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज के लिए रखा गया, जिसमें बैग नहीं होगा, जिसमें बैग मीन्स बुक्स बच्चे लेके नहीं आएंगे, बच्चे आएंगे किसके लिए? केवल खेलने के लिए आएंगे। बहुत अच्छा होगा, सबके लिए अच्छा होगा, बच्चों के लिए इंटरटेनिंग। इसका पर्पस ही है जो एजुकेशन सिस्टम को स्मार्ट बनाना, एजुकेशन को अट्रैक्शन बनाना, अट्रैक्टिव बनाना, ताकि बच्चे स्कूल जाने से भागे नहीं, स्कूल जाने के लिए मोटिवेटेड रहे और उन्हें लगे जो स्कूल में कुछ नया होने वाला है, हमारे साथ हमारा इंटरटेनमेंट होने वाला है। तो इस तरह से यह 25 क्वेश्चंस का एक सीरीज है और इस 25 क्वेश्चन के सीरीज में हम लोग जो है इंपॉर्टेंट biharspecial के क्वेश्चंस को लिए हैं। नेक्स्ट कल के वीडियो में हम लोग नंबर्स क्वेश्चन के हमारे अधिक हो जाएंगे और साथ ही साथ इस सीरीज के साथ साथ हम लोग कुछ ऐसे पॉइंट्स को, कुछ ऐसे टॉपिक को कवर अप करेंगे जहां से बच्चे जनरली पढ़ते हैं लेकिन कंफ्यूज करते हैं। लाइक पॉपुलेशन बेस्ड टॉपिक होगा या फिर आपका एग्रीकल्चर बेस्ड टॉपिक होगा, agriculture based factual information based topic, या फिर मिनरल बेस्ड नेशनल और इंटरनेशनल। तो वैसे करंट अफेयर्स के सीरीज को हम लोग इस टॉपिक में फटाफट क्विक रिवीजन सीरीज में लाएंगे। अगर इसमें किसी तरह का कोई करेक्शन चाहिए तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा जो क्या चाहिए है और किस तरह से और बेस्ट आपको आपके लिए यह हो सकता है। तो इसके साथ ही आज के सीरीज को हम लोग खत्म करते हैं। Thank you, thanks a lot all of you.